अध्विक को ब्लड कैंसर है उसके माबाप उसके इलाज कराने में और समर्थ है इन्हें आपकी एक छोटी सी मदद की जरूरत है डिस्क्रिपिशन में दियो है लिंक पर जाएं और अध्विक की उमीद बनें भारत और न्यूजीलेंड की बीच होने जा रहा है वर्ल्ड टेस्ट चैंपिंशिप का फाइनल मुकाबला साउथ हैंटन में और भारतिय टीम कुछी दिनों पहले पहुची है साउथ हैंटन जहां पर उनकी ट्रेनिंग शुरू हो चुकी है और काफी जादा कून फसीना बह पर उनके साथ मौजूद हैं और वो भी काफी खुबसूरत तस्वीरें साजा कर रही है लेकिन उन तस्वीरों में से एक तस्वीर है जो कि काफी जादा चर्चाओं में है आजकल वो है अथिया शेटी की एक पोटो जो कि उन्होंने इंस्टाग्राम हैनल के द्वारा पोस दिखें हैं अपने साथ उन्होंने एक दूसरे के साथ फोटो भी कई मौकों पर शेर की हैं सोशल मीडिया पर और अब अथिया शेटी की कुछ तस्वीरें हैं जिनको देखकर पैंस पूच रहे हैं कि क्या वो भी के लगा हुल के साथ यूके में मौजूद है जो कि उनकी जो तमाम बैक्राउंड्स हैं जो तमाम हम यूँ कहें साइन्स जो दिख रहे हैं उससे यही लग रहा है कि अथिया शेटी भी यूके टोर पर केल राहुल के साथ साथ हैम्टन में इस वक्त मौजूद है दरसल अथिया शेटी ने एक ब्लाक और वाइट तस्वीर साजा की है जिसे देखकर अंदाजा लगाय जा रहा है कि वो इंग्लैंड में हैं इस समय केल राहुल भी अपने मैच के लिए वहां मौजूद हैं और ऐसे में फैंस ने अटकले लगाना शुरू कर दिया है कि दो अटिया शेटी ने शेटी तो कभी कोल्रटी टाइम बताते हुए अब जो अथिया ने तस्वीर साजा की है उसमें जो बैकड्राउंड नजर आ रहा है उस जगा पर केल राहुल भी तस्वीर साजा कर चुके हैं और ऐसे में फैंस सबसे पहले यही सवाल पूछ रहे हैं कि क्या अथिया भी इंग्लैंड में केल राहुल के साथ हैं अथिया ने तस्वीर के साथ-साथ एक कैप्शन भी लिखा है अपनी उर्जा को बचा कर रखें केवल यही नहीं कुछी दिन पहले अथिया शेटी ने इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर शेयर की थी जिसमें उन्ह अधिया ने जो फोटो शेर की है वो एक होटेल का कमरा लग रहा है और ऐसे में फैंस सवाल पूछ रहे हैं वर्ल टेस्ट चैंपिन्शिप फाइनल और इंग्लैंड दौरे के लिए जा रहे टीम इंडिया के खिलाडियों को अपने फैमिली को साथ ले जाने की अनुमती मिल गई थी बारती टीम के लिए ये एक लंबा दोरा रहेगा साउथ आम्टन पहुचते ही विराट कोली जस्परीद बुमरा समेट कई क्रिकिटर्स की पत्नियों ने साउथ आम्टन से हाली में अपनी तस्वीरे साजा की अब केल राहूल और अथिया दोनों जब भी साथ दिखे हमेशा सुर्खियों में रहे हैं राहूल और बॉलिवुड के अनना सुनील शेटी की बेटी अथिया के बीच अफैर की खबरे लंबे समय से आती रही है वहीं अथिया के वर्क फरंड की बात करें तो वो काफी समय से किसी फिल्म में नजर नहीं आई है अथिया आखरी बार नवाज दीन सिदिकी के साथ फिल्म मोती चूर चकना चूर में नजर आई थी अथिया और केल राहू सोशल मीडिया पर एक दूसरे के साथ तस्वीर डालते रहते हैं अप्रेल में केल राहू के बर्दे के बॉके पर अथिया ने एक खास पोस्ट पिसाजा किया था जिसमें उन्होंने उनके साथ तस्वीर डालते हुए कैप्शन में लिखा था मैं आपके लिए शुक्र गुजार हो न्यूस तक ब्यूरो